YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
तो स्वतंत्रता दिवस की तैयारियों को लेकर के प्रदेश के अलग अलग जिलों में 15 अगस्त को लेकर के तैयारियां की गई हैं। विभिन्न 14 स्कूलों और कॉलेज में march past, PT show, double और सांस्कृतिक कार्यक्रम और अन्य कार्यक्रमों का पूर्वाभ्यास किया गया है। और आपको बता दें कि प्रदर्शन में मामूली खामियों को सुधारने के लिए इंचार्ज अध्यापकों और बच्चों को आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए गए हैं। प्रदेश के हर जिले में सभी प्रशासनिक अधिकारियों ने कमर कस ली है। तो 15 अगस्त को लेकर के बच्चों ने तैयारियां कर ली हैं और स्टेडियम में काफी दिनों से बच्चे रिहर्सल कर रहे हैं। इसका जायजा भी लिया गया है ताकि कोई गलती ना हो। तो यहां पर आपको बता दें कि 15 अगस्त को लेकर के पीटी शो करेंगे और मार्च पास्ट करेंगे और यहां पर पूरी तैयारियां हो गई है। देश में लोकसभा और विधानसभा चुनाव एक साथ कराए जाने का मुद्दा जोरों पर है, जिस पर चुनाव आयोग ने केंद्र सरकार को झटका दिया है और आयोग ने साफ किया है कि एक साथ इतने बड़े लेवल पर चुनाव कराने के लिए उनके पास वीवीपैट मशीन नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ हरियाणा के सीएम MANOHAR LAL ने भी एक साथ चुनाव कराए जाने का समर्थन किया है और MANOHAR LAL ने कहा कि एक साथ चुनाव होने से राज्य को बहुत फायदे मिलने वाले हैं, जिसमें देश का धन और एनर्जी बचेगी, साथ ही लोगों का समय भी बचने वाला है। उन्होंने कहा कि हम एक साथ चुनाव कराए जाने के पक्ष में हैं, इसके लिए सभी पार्टियों को सहमति बनानी होगी। तो यहां पर आपको बता दें कि सीएम MANOHAR LAL खट्टर ने एक देश एक चुनाव का समर्थन किया है और दूसरी पार्टियों को भी आमंत्रित किया है कि सभी पार्टियों को मिलकर के आगे आना चाहिए। और यहां पर आपको बता दें, लेकिन चुनाव आयोग के पास इतनी वीवीपैट मशीन नहीं है, ये भी एक हवाला दिया गया है। तभी कहा गया है कि एक साथ चुनाव होने चाहिए, एक साथ चुनाव से पैसे भी बचेंगे, देश और लोगों का समय भी बचने वाला है।
देखिए, मैं कई बार इस विषय में पहले भी कह चुका हूँ, मैं फिर वही बात दोहरा रहा हूँ कि सारे देश भर में एक कैंपेन चला है, बहुत से लोग इस सहमति के बने हैं कि सारे देश भर में एक साथ सब चुनाव हों, उससे देश के एक बहुत सारी ताक, ताकत हमारी बचती है, एनर्जी बचती है, फोर्सेस की जो ड्यूटीज लगती हैं उनका बचाव होता है, एडमिनिस्ट्रेशन के लोगों की ड्यूटी लगती है, बार बार जो आचार संहिता जो लग जाती है उसके कारण से विकास के कार्य रुकते हैं, वो नहीं रुकेंगे। एक साथ चुनाव होने से बहुत से लाभ होने वाले हैं। लेकिन चूँकि ये एक वैधानिक संवैधानिक एक इस प्रकार का योजना है जिसको सब पार्टियों के लोग मिल करके जब तक संविधान में संशोधन नहीं करते तब तक ये संभव नहीं है। और अगर ऐसा होता है तो हम इसके समर्थक हैं और इसमें हमें कोई दिक्कत नहीं है, दुविधा नहीं है।